आप सबका Super Concept Classes में स्वागत है। और ये जो आज का वीडियो है आप सभी स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम लोग झारखंड बोर्ड परीक्षा 2023 के बारे में डिस्कस करने वाले हैं कि आप लोगों का एग्जाम कब तक हो सकता है। जैसे कि आप सभी को पता होगा कि बिहार बोर्ड ने बहुत पहले ही अपना टाइम टेबल जारी कर दिया है और आज सीबीएसई बोर्ड ने भी अपना टाइम टेबल जारी कर दिया है। आप लोग देख सकते हैं ये आज के पेपर का अपडेट है, जहां पर सीबीएसई बोर्ड, यहां पर साफ साफ आप लोग देख लीजिए, यहां पर सीबीएसई बोर्ड ने अपना टाइम टेबल जारी कर दिया है और साफ साफ इसमें लिखा हुआ है कि क्लास टेंथ और क्लास ट्वेल्थ का जो एग्जाम है पंद्रह फरवरी से सीबीएसई बोर्ड शुरू कर रहा है। अब अगर हम लोग बात करें यहाँ पर झारखंड बोर्ड का, कि झारखंड बोर्ड का जो एग्जाम है कब तक हो सकता है, और आप लोगों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है, वीडियो पर कंप्लीट बने रहें तभी आप लोगों को पता चल जाएगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और एक एक करके हर एक चीज़ को डिस्कस करते हैं। तो देखिए, तो चलिए सबसे पहले हम लोग बात करते हैं कि आप लोगों के लिए खुशखबरी क्या है। देखिए, धीरे धीरे आप लोगों का समय पार हो रहा है और एग्जाम का डेट सामने आ रहा है और आप लोगों को तैयारी भी अच्छे तरीके से करना है, इसलिए आप लोगों को इसी चैनल पर रेगुलरली लाइव क्लासेस दिया जाएगा और साथ ही साथ आप लोगों का लाइव टेस्ट भी होगा, जिससे आप लोगों का जो तैयारी है बहुत ही अच्छे तरीके से होगा। आपको कहीं भी जाने का जरूरत नहीं है, इसी चैनल में होगा सर, इसी चैनल में। कब से होगा मैं आपको बता दूंगा, आपको टेंशन नहीं लेना है। बस थोड़ा सा काम चल रहा है, एक मैं बोर्ड लगा रहा हूँ, <laughs> डिजिटल बोर्ड नहीं, ऐसे ही व्हाइट बोर्ड लगा रहा हूँ, तो उसी बोर्ड में आप लोगों का टेस्ट लिया जाएगा और लाइव क्लासेस लिया जाएगा, जिससे हम लोग क्या होंगे, डायरेक्ट हम लोग मतलब जुड़ पाएंगे। एक बोर्ड रहने से एक अच्छा पढ़ाई होता है, स्क्रीन रिकॉर्ड में उतना मजा नहीं आता, लेकिन बोर्ड में एक मजा आएगा। तो बोर्ड में लगवा रहा हूँ, आप लोगों का तैयारी अच्छे तरीके से होगा, टेंशन आप लोगों को नहीं लेना है। और देखिए, जो आप लोगों का प्रीवियस ईयर जो भी क्वेश्चन पेपर होता है और जो भी मार्केट में जो गेस पेपर आता है, अगर ये सब का अगर आप लोगों को पीडीएफ चाहिए तो आप लोग क्या करिए, हमारे Telgram Group में जुड़ जाइए, जिसका लिंक आप लोगों को इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो ये जो Telgram Group होगा, यहाँ पर मैं क्या करूंगा, एक एक करके धीरे धीरे जो भी आप लोगों का प्रीवियस क्वेश्चन पेपर जो भी है उसका सॉल्यूशन सर, मतलब जो भी गेस पेपर आएगा, हर एक गेस पेपर का जो भी पीडीएफ होगा मैं आप लोगों को Telgram Group में दे दूंगा। आप लोग वहाँ पर जाइएगा, आप लोगों को मिल जाएगा, आप लोग आसानी से पढ़ सकते हैं। ये आप लोगों के लिए बहुत बड़ी खबर है, बहुत बड़ी खुशखबरी है। लाइव क्लासेस कब से शुरू होगा अभी मैं आपको बता दूंगा, आपको टेंशन नहीं लेना है। आप लोग आइए, जुड़िए, हमारे साथ पढ़ाई करिए, एकदम अच्छे तरीके से तैयारी करिए। आगे चलते हैं, आगे बात करते हैं। जैसे अभी मैंने आप लोगों को बताया, अगर सीबीएसई बोर्ड का अगर हम लोग बात करें, सीबीएसई बोर्ड का अगर बात करें तो टेंथ और ट्वेल्थ का जो एग्जाम है पंद्रह फरवरी से शुरू हो रहा है। अगर हम लोग यहाँ पर क्लास टेंथ का बात करें, क्लास ट्वेल्थ का बात करें, झारखंड बोर्ड का, देखिए टेंथ और ट्वेल्थ का अगर हम लोग बात करें, झारखंड बोर्ड परीक्षा जो हमारा दो हज़ार तेईस में जो होने वाला है, तो जैसे कि पेपर में बार बार बोलता है कि जो हमारा एग्जाम जो होगा होली के बाद होगा। कब होगा भाई? होली के बाद। और होली हमारा कब है? तो आठ मार्च को हमारा होली है। देखिए आठ मार्च को हमारा क्या है? होली है।
तो अगर हम लोग पेपर के अकॉर्डिंग चलें, झारखंड बोर्ड का जो अपडेट आ रहा है उसके अकॉर्डिंग अगर हम लोग चलें तो होली के बाद बोल रहा है, होली हमारा 8 मार्च को है। तो हम लोग क्या करते हैं, यहाँ से करीबन एक सप्ताह का टाइम और ले लेते हैं, एक सप्ताह का टाइम और ले लेते हैं। तो 8 दिन इधर 7 दिन कितना हो गया, 8 यहाँ पर 8 और इधर 7 15। वही मान के चलिए कि आप लोगों का जो एग्जाम है 15 मार्च से करीबन शुरू हो जाएगा। तो अभी आप लोग देख लीजिए, देख लीजिए कि आपके हाथ में कितना समय है, आप लोगों को किस प्रकार से तैयारी करना है, इस चीज़ को आप लोग यहाँ से एक आइडिया लगा सकते हैं। क्योंकि बार बार पेपर में दिया गया है, आप लोगों को भी पता होगा कि एग्जाम का जो डेट है वो होली के बाद, यानी होली के बाद से हमारा एग्जाम शुरू होगा। तो अभी हम लोग एक मान के चल रहे हैं, एक अनुमान मान के चल रहे हैं कि आपका जैसे होली 8 मार्च को है, एक सप्ताह हम लोग अपने हाथ में रख लेते हैं, वही करीबन आपका 14-15 मार्च से परीक्षा शुरू होना चाहिए। और बिल्कुल ऐसे ही आप लोगों का परीक्षा शुरू भी होगा। इसलिए आप लोगों को तैयारी में एकदम जी जान लगा देना है, अच्छे तरीके से तैयारी करना है। क्योंकि देखिए आप लोगों का जो है ना, जो फ्यूचर होता है, जो भविष्य होता है, यहीं से डिसाइड होता है। इसलिए आप लोगों को यहाँ से एकदम अच्छे तरीके से पढ़ाई करना है, अच्छे तरीके से हर एक चीज़ का तैयारी करना है। फिर देखिए यहाँ पर जैसे अगर आप बात करें अगर मॉडल पेपर का, देखिए जैसे कि बोला था दिसंबर के लास्ट सप्ताह में आएगा, वो दिसंबर का आज तो 30 तारीख हो गया, कल 31 तारीख हो जाएगा, फिर दिसंबर का राम नाम सत्य हो गया, ठीक है। तो जहां तक उम्मीद है दिसंबर में तो आएगा नहीं, तो आप लोग मान के चलिए कि जनवरी के फर्स्ट वीक तक आप लोगों का आ जाएगा, ठीक है। जनवरी के पहले सप्ताह तक आप लोगों का जो मॉडल पेपर है, मॉडल पेपर आने का पूरा पूरी संभावना है, ठीक है। जनवरी के फर्स्ट वीक तक आप लोगों का आ जाएगा। और जैसे कि बोला है कि जैक बोर्ड का जो टाइम टेबल है, यानी कि आप लोगों का जो रूटीन है, ठीक है, जनवरी के लास्ट तक आ जाएगा। जनवरी के लास्ट तक आप लोगों का जैक बोर्ड का टाइम टेबल भी आ जाएगा। और हम लोग अगर यहाँ पर बात करें आगे कि अभी आप लोगों को किस प्रकार से तैयारी करना है, अभी आप लोगों को क्या करना है, तो देखिए अभी आप लोगों को कुछ काम करना है। जैसे पहला काम आप लोगों को क्या करना है, जो पुराना मॉडल पेपर है ना भाई, अभी तक जो मॉडल पेपर आया नहीं, आया तो नहीं है मॉडल पेपर, आप लोगों को पता है। तो जो पुराना मॉडल पेपर है, पुराना मॉडल पेपर का आप लोग एकदम अच्छे तरीके से तैयारी करिए। फिर जो हमारा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर जो भी है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर का आप लोग एकदम अच्छे तरीके से तैयारी करिए। और देखिए जो भी आप लोग चैप्टर्स, जो भी चैप्टर्स आप लोग पढ़ रहे हैं, उस चैप्टर को एकदम अच्छे तरीके से पढ़िए, जिससे आप लोगों का क्या होगा, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस और सब्जेक्टिव क्वेश्चंस दोनों आप लोगों का कवर हो जाएगा। क्योंकि देखिए हर एक मतलब सब्जेक्ट में क्या है, आधा नंबर का ऑब्जेक्टिव है, आधा नंबर का सब्जेक्टिव है, इसलिए हम लोगों को भाई हर एक चीज़ को अच्छे तरीके से करना पड़ेगा। इसलिए अभी आप लोग मॉडल पेपर और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर एकदम अच्छे तरीके से फोकस रखिए और अच्छे तरीके से तैयारी करिए। देखिए हमारा जो चैनल है जैसे कि Super Concept Classes, जिस पर अभी आप लोग वीडियो देख रहे हैं, Super Concept Classes, इस चैनल में क्या होगा, देखिए आप लोगों का लाइव क्लासेस और लाइव टेस्ट तो लिया जाएगा, और क्या होगा इसमें आप लोगों को इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का सीरीज मतलब चलने वाला है, और इसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आप लोगों को मिलेगा, ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मिलेगा। और हमारा और एक चैनल है जिसका नाम है सुपर डुपर स्टडी, ठीक है, क्या नाम है, सुपर डुपर स्टडी। ये जो सुपर डुपर स्टडी चैनल है, इसमें आप लोगों को क्या मिलेगा देखिए, जैसे कि एक क्वेश्चन का एक वीडियो मिलेगा, एक क्वेश्चन का एक वीडियो। तो अगर आपको एक क्वेश्चन का एक वीडियो वाला चाहिए, जैसे मान के चलिए अगर आपको चाहिए कि दांडी यात्रा किसको बोलते हैं, तो खाली दांडी यात्रा का ही वीडियो मिलेगा। तो अगर आप लोगों को इस प्रकार से चाहिए ना, तो आप लोग सुपर डुपर स्टडी चैनल में भी एक बार आप लोग चले जाइएगा, ठीक है। वहाँ से आप लोगों को एकदम अच्छा अच्छा कंटेंट्स आप लोगों को मिलना शुरू होगा। देखिए उसमें एक्चुअली मैंने काम करना छोड़ दिया था, लेकिन आप लोगों का बहुत ही ज़्यादा डिमांड आ रहा है, इसलिए मैंने सोचा कि चलो भाई इस पर भी काम किया जाए और इस पर भी काम किया जाए। और जो मैंने आप लोगों को बताया कि आप लोगों का जो लाइव क्लासेस होगा, लाइव टेस्ट होगा, ये आप लोगों का तीन जनवरी से शुरू हो जाएगा। कब से हो जाएगा? तीन जनवरी से ये क्लासेस आप लोगों का शुरू हो जाएगा। दो जनवरी को मैं आप लोगों को बता दूंगा कि आप लोगों का के बजे से के बजे तक क्लास होगा, लाइव क्लासेस जो भी होगा। तो दो जनवरी को मैं अनाउंसमेंट कर दूंगा और तीन तीन जनवरी से हम लोगों का क्लासेस शुरू हो जाएगा। देखिए जैसे कि मैंने आप लोगों से कहा कि मैं एक बोर्ड लगा रहा हूँ, बस जैसे ही बोर्ड लग जाएगा आप लोगों का क्लासेस शुरू कर दिया जाएगा। और अभी आप लोग मॉडल पेपर और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को जरूर से जरूर पढ़िए। तो ये रहा हमारा आज का वीडियो। अभी आप लोग मान के चलिए आप लोगों का पंद्रह मार्च तक आप लोगों का परीक्षा हो सकता है और उसी के हिसाब से आप लोगों को पढ़ना है। तो देखिए जैसे कभी मैंने आप लोगों को बताया कि अगर आप लोगों का क्लास टेंथ और क्लास ट्वेल्थ का जो एग्जाम है अगर ये पंद्रह मार्च से शुरू होता है तो अभी आप लोगों को किस प्रकार से तैयारी करना है और अभी आप लोगों के पास कितना समय है और इस समय का किस प्रकार से आप लोग प्रयोग करिएगा, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप लोगों का एग्जाम पंद्रह मार्च से शुरू होता है तो देखिए आप लोगों के पास जनवरी पूरा बचा हुआ है, फरवरी पूरा बचा हुआ है और मार्च में करीबन आप लोगों के पास दस दिन बचा हुआ है। यानी अगर आप लोग यहाँ पर देखेंगे ना तो आप लोगों के पास दो महीना यानी कि साठ दिन का समय है, करीबन साठ दिन का समय है। और इसी साठ दिन में आप लोगों को इस प्रकार से तैयारी करना है कि आप लोगों का जितना भी कंप्लीट सिलेबस है, कंप्लीट सिलेबस आप लोगों का पूरा हो जाए। तो यहाँ पर मैं आपको थोड़ा सा बताना चाहूंगा, देखिए कि आप लोग जो भी चैप्टर्स को पढ़ रहे हैं सबसे पहले उस चैप्टर के बेसिक्स को पढ़ लीजिए, क्योंकि अगर आप लोग उस चैप्टर के बेसिक्स को पढ़ेंगे ना तो बहुत सारा क्वेश्चंस आप लोगों का बेसिक्स से ही बन जाता है। यानी उस चैप्टर के बारे में थोड़ा सा आप लोगों को जानकारी ले लेना है। और अगर आप लोग हर एक चीज को नहीं कर पा रहे हैं तो आप लोग क्या करिए, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस पर थोड़ा सा ज्यादा जोर दीजिए, क्योंकि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस आप लोगों का चालीस नंबर का है और अगर आप लोग अच्छे तरीके से थोड़ा पढ़ाई अगर कर लेते हैं तो चालीस में गारंटी कि आप लोगों का तीस प्लस नंबर यहीं से आ जाएगा, कि नहीं तो पैंतीस प्लस भी आ सकता है। तो ऑब्जेक्टिव पे आप लोग थोड़ा मतलब ज़्यादा जोर दीजिए। और सब्जेक्टिव में क्या करिए आप लोग, सब्जेक्टिव में आप लोगों को करना है कि देखिए कि प्रीवियस ईयर में क्या क्या पूछा गया है, प्रीवियस ईयर में जिस टाइप का क्वेश्चन पूछा गया है दो हज़ार बाईस में, बीस में, उन्नीस में, अठारह में, सत्रह में, तो ये सब क्वेश्चंस को आप लोग कर लीजिए सब्जेक्टिव में। जिससे क्या होगा कि लगभग क्वेश्चंस आप लोगों का यहीं से आएगा। और देखिए अगर नहीं भी आता है ना तो मान के चलिए अगर आपने कुछ भी चीज़ पढ़ा, ठीक है, जाहिर सी बात है सब्जेक्टिव में जो क्वेश्चन आएगा अगर वो वाला क्वेश्चन नहीं आया जो आपने पढ़ा है तो उससे मिलता जुलता पूरा पूरी अगर नहीं भी मिलता है ना तो कुछ परसेंट जैसे कि थर्टी परसेंट, फोर्टी परसेंट, फिफ्टी परसेंट उस क्वेश्चन से हमारा जरूर मैच करेगा और आप लोगों का काम बन जाएगा। लेकिन ऑब्जेक्टिव में भाई ऐसा नहीं होता है, चार ऑप्शन है, चार में से एक पे सही करना है, मतलब वो जो जो सही है वही वाला सही होगा।
अगर आप कोई दूसरा वाला मार देंगे तो आपका गलत हो जाएगा, इसलिए ऑब्जेक्टिव में ऐसा नहीं चलता है। लेकिन सब्जेक्टिव में अगर आप अगर आप लोग कुछ भी भर देते हैं ना तब भी आप लोगों को थोड़ा बहुत नंबर मिल ही जाएगा, लेकिन ऑब्जेक्टिव में नहीं है। और आप लोगों को अभी ये जो साठ दिन आप लोगों के पास है इसका आपको भरपूर यूज करना है, ठीक है। और मैं आपको बताऊंगा, अगर आप लोग चाहते हैं कि सर हमें बताइए कि साठ दिन में भी तैयारी किस प्रकार से किया जाए, तो इसके ऊपर भी मैं एक पर्टिकुलर वीडियो बना दूंगा और हर एक चीज़ आप लोगों का हो जाएगा। तो चलिए, अगर आपको वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक करिए, जितना हो सके वीडियो को शेयर करें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you, जय हिंद।